मुझा अच्छा अच्छा है मुझा अच्छा अच्छा है मुझा अच्छा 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 है अच्छा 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 अच्छ में प्रभजी आत्मा और सच्चाई से बड़े बोज और आनन से खराई से आपको धनिवाद करने आपने हमें जीवितों के मद्ध में रखे हैं हम से प्रोयम किये हैं हम एक शमा किये हैं आपके लहू से चड़काई से छुद्ध किये हैं प्रभजी हम धनिवाद करते हैं पर प्रभुजी आपने ख्षमा किया है, शांती दिये हैं, और प्रभु हमें जीवितों के मद में रखे हैं, आप हमारे उधार करता हैं, ओ प्रभुजी आप हमारे बल हैं, गड़ हैं, ओ प्रभुजी हम धनिवाद करते हैं, प्रभुजी आपका क्रोध भढ़कने के द्वारा, प्रभुजी कितना नुक्सान और नस्ट हम देखते आये हैं, लेकिन प्रभुजी हम और मैं कोई भी योगिता नहीं हैं, फिर भी आप प्रभुजी जीवितों के मद में रखे हैं, आपका प्रेम हमारे पक्षमें उंडे सल्ते आये हैं, और एक नया दिन आपके चरण में भौन में, आपने कीएवे भलाई को समर्त करने, आपने दियावा उद्धार को समर्न करने, स्थुती बढ़ाई करने, प्रभजी आपने जो मोका दियां प्रभु धनिवात करते हैं, आदम और हवाने, प्रभुजी आप प्रभू कि मनुष्य बढ़ते गए फैलते गए आपको भूलते गए और आपका कुरोज भी भढ़का प्रभजी क्या मनुष्य क्या पशी पक्षी रेंगने वाले जंतु सब नस्ट किये नोहा को आपका दया मिल गया आपका भई मानने वाला था अपने जमाने के साय लोगो पिताने वाला बन गए वो डर और भय हमें बने रहें इसे के लिए प्रभूजी आपके वच्छन और प्रभू आपकी दया आपकी करुणा हम पर आप उंडेलते आये हैं प्रभूजी धनिवात करते हैं इस क्रोज से बच्चा आने के लिए प्रभूजी आपना एकलता आपने किये है, प्रभूजीए ही हम धनिवात करते हैं प्रभूजी नवा अध्याय आटर वच्चन में पढ़ावा वच्चन हमारे आशीजित करें और आपके शरीर की निवमम बने रहने के लिए हमें सायता करें, आपके आगमनतक, आपके पच्शनों में, आपके दर्श आप हमारे द्वारा प्रगट करें प्रभू साय तक हमें शूद्ध करें द्यावा समय के लिए हम धनिवात करते हैं सारा महिमा अधर आपको सोमते हैं प्रातना प्रभिश्मसिके नाम में मांगते हैं आप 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 अधिये फिर एक बार पढ़ लेते हैं नौवध्याई 18 वच्चन को आप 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 यहां पर पाउलुस के गवाई को हम देखते हैं इकड़ा पाउलियों का साक्ष्यानी मनुद्स स्ताम। आप इससे पहले पाउलुस तीन दीन और तीन रात ना तो कुछ खाया है ना पिया है हम देखते हैं अंदग के नाई उसने जीवन बिताया अंतक मुनुपू अपोस्ट्रेटर पाउलु मोडु दिनमुलु मोडु रात्रुलु आनन पानम लेनी वाड़ेगा उन्टु गुरुटि तनमुलों उन्न वाड़ेगा उन्नाडु अनि तेच्चा अधोगे पेशित पॉल तीन दिवस तीन रात्री काई ना खाता ना पिता रात्रन दिवस उपाजी रहला नी तश्य प्रक्रेट अंदवय पनातु रहला है तीन दिन के बाद में मुडु दिनमल तरु आता तीन दिवस्तान अंतर यह आत्रावचन में लिखा है पच्चिन दुच्चिन राय बड़े उन्नादी आर तुरंत उसके आंखों से चिलके से गिरे आर वो देखने लगा आर उटकर बाप्तिसमा लिया अपड़े आतनी कनुलन नुटी परलवन्टी वी रालगा दृस्टी कली लेची बाप्तिसम्पन्दीनों तरवाता आहरूं पुच्चकोनी बलाबडेनों तक्षनी द्याचा डोल्या वो देखने खपल्या सरके काई पढ़ले वो त्याला दुष्टी आली आर तुरंत उसके आंखों से कुछ चिलके गिरे है वेंट ने तक्षनी द्याचा डोल्या वो देखने खपल्या सरके काई पढ़ले आर उस घर में गया और उस घर अपना हात उसके उस पर हात रखकर कहा है भाई शावल। प्रभु अर्तात ईश्यू जो उस रास्ते में जिसे तु आया है तुझे दिखाई दिया था उसीने मुझे भेजा है कि तु फिर दृष्टे पाएं और पवित्रात्मा से परिपुर्ण हो जाएं आनने ये वेल्ली आ इंट प्रवेसिंची अतनमेद चेतुलुंची सवला सहोधरडा ने वच्छिन मार्गमुलो ने कनपड़ेन प्रभवयन येशू नी दृष्टी पंदी परिश्यू दात्मतो निम्पबड़ेन अटलू नन्नु पंपियो नाडेने चेपेनू जब उसने प्रार्तना किया है उसके आँखों से छिलके गिरे है क्या है ये चिलके आयूब के खिता में लिका है योबा से पुस्तक देलिलुलो चाहि है उसका पंदरा वच्छन में 21-3-15 उसका सब लोग मिलकर पढ़ लेंगे नालबाय ओट आच्छा है में पदियोंने वचना मनंदर गोड़ा कलित सदु कुंटा मुझा उसके चलिकों रोख के और रोख के और गमंड के कारण परस्पा जखुरूंट अकलिया है यह चिलिके क्या बताती है यह का परोल यह चुपिस्तो नवी यह चिलिके क्या बताती है यह का पाधों के पास बैटकर शिक्ष पाया हुआ वेक्ती है पादा पादा प्राप्त करूं गेतली आहे उसके पास इसने शिक्षा पाया है और महायाजों के पास इसने बहुत बड़ा अधिकार पाया है अधिकार प्राप्त करूं गेतली आहे प्रेरतों किताब नवाद द्याद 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 में हम देखते है और उससे दमिश्के आरादनालों के नाम पर इस अभी प्राय की चिटियां मांगी की क्या पुरुष क्या स्त्री जिने वो इस पत पर पाये उने बांद कर एरुषले में ले आए याने इतना बड़ा अधिकार किसी को नहीं दिया गया है आर वो भी में भूमी पर गिर पड़ा और या शब्द सुना हे शाल तू क्यों मुझे सताता है अपड़ो नेलमेद नुटी सावला सावला अपड़ा तू नेलमेद पड़ी सावला सावला निवेलननों हिमसिंत सुन्नावनी तनतो वका स्वरमू पलगुटा विनेनू जबी वो दमिश के निकट पहुंचा एका एक आकाश उसके चार और एक भाउत बड़ी जोती चमकिया है जोती के द्वारा एक बात आवाज उसे सुनाई दिया है जोती के द्वारा एक आवाज उसे सुनाई दिया है लोगों को सावल सता रहा है लेकिन प्रभु एसु मसी को इतना बड़ा दुख हो रहा है जोती प्रभु एसु मसी पर विश्वास करते है उसके संगती में रहते है उसके शरीर में सभागी होते है उनमें प्रभु एसु मसी रहते है वारी लोग प्रभु एसु क्रिस्ट वारो निवासम चैस्तारों दूसरा कोरंतियां प्रभु एसु करने वाले की समान है जो परंतु सरवादा आयंद करते है हम येशु के मृत्यू को अपनी दे में हर समय लिए फिरते है कि येशु का जीवन भी हमारे दे में प्रकट हो आमी येशुचा वद सर्वादा शिरेरात वागितो अशा एतूने की येशुचे जीवनी आमच्या शिरेरात परकटवावे यानी जो प्रभु एसुमसिके है ते प्रभिशु क्रिस्ट वारा येँणतारो जेकुनी प्रभिश्ँ किस्ता चे आहेद उसने महायाजक से अधिखार मांग लिया उसने महायाजक से अधिखार मांग लिया कि उन्हें बंदी बनाकर एरुशले में खीच ले जाए और उन्हें घात करे अधिकार उन्हें वाड़क लिया ना पुरिश असरी अधिखार में लेकर आम देखते हैं आपन पातो जो विश्वासी है प्रभेश मसे के नियुम में जीवन बिताते हैं आपन पातो उसके जमाने के लोगों के में मध्य में वो खराई का जीवन बिताने वाला था आपन पातो जीवन बिता रहा था और परमेश्वर का भाई मानने वाला था इसे के लिए परमेश्वर के द्वारा वो बचाया गया है हम यहां पर देखते हैं जो प्रभु एसु मसी के मार्ग में चलते है यहां प्रभु एसु मसी को यहां पर दुख पहुंच रहा है हाई ते प्रभु एसु कृष्ट वार अला आयक का परिस्तित नोंडी दुखान नी प्रभु एसु कृष्ट वार दुख मुच रहा है अश्या लोकांसा च्छ होता अस्तना प्रभु एसु किस्ताला दुख होता है हाँ उसी समय हम देखते हैं आ समय हम लो ने मनों जोस्ता मुँच रहा है नोवा के समय में नोवा समय में लो नोवा को इसलिए बचाया गया नोवा ने इविदिंगा ने मरे रेक्सिस्त वच चाड़ू कि परमेश्वर के मार्ग में जीवन विताने वाला है नोवा के परिवार के अलावा और भी लोग है नोवा को इसलिए बचाया ने जीवन नहीं बिताया है अपने मन के अनुसार जीवन विताया है अपने मनाला वाटिल तसे जीवन जगत होते इबरानी के पत्री इबरी पत्र का इबरी लोकास पत्र दस अध्याय पदिहोच जय मूँ इबरी लोकास पत्र धावाद द्याय उसका 26 वचन इरवा आरो वचन मूँ इबरी लोकास पत्र धावाद द्याजा 27 वचन हाम समलंग में लुकर पढ़ लेते हैं जान बुझकर इन्होंने पाप किया है आप परमेश्वर का क्रोध भड़क गया है हम देखते हैं पूरे लोग नस्ट हुए आप परमेश्वर को जानकर परमेश्वर को जानकर उसके बलिदान को जानकर और उसके विरोध में आगर जीवतान जीविंच नट लएते जल परमेश्वर कर एक शिक्षा रखा गया है हम पढ़ते आएं दूसरा पत्रस तीसरा अद्या साथ वचन में हम देखते आएं पेत्रा चे दुसरे पत्र दुसरा द्या साथ वचन में आपन पाइला है आए भक्ती हीन लोगों के लिए तक रखा गया चोंड़ी एकड़ा भक्ती हीन लोगां साथी राकून ठेवलिला है वर्तमान काल का आकाश और पृत्वी इसके लिए रखे गए हैं कि आग से जलाए जाएं वर्तमान काल नोट वेंटी आकाश में भूमी अंधिके मरी आयकोंच बड़ी इंदु कंटे आयका मरी आगनी चेता आगनी गंदा मुचेता काल चबड़ा वल सी उन नदी आकाश पृत्वी आगनी ने राख लेले आहे अगनी साथी भक्ती हीन लोगों के लिए रखा गया है भक्ती हीन लोकों को रखे उन सबड़ी उन तो नदी भक्ती हीन लोकां साथी नाशा साथी दिवस ठेवले लेला है राकुन ठेवलेला है यानि भक्ति को जानकर भक्ति नियर्गी गोड़ा भक्ति ची उड़क अस्तना देखील वो भक्ति हिंता में जीवन बिता रहे हैं भक्ति हिन अंगा जीविची नटलेते अनि भक्ति माहित अस्तना भक्ति इन जीवन जगत अस्तना उनके लिए अगनी रखा गया है वार को र एक बार उस प्रकाश का ध्यान पाकर तुम और तुम पाप में जियोगे तुमार लिए अगनी रखा गया है एक बार जोती पाई है और जो स्वर्गिय वर्दान का स्वाथ चक चुके है और पविता आत्मा के भागी हो गए है और परमेशो के उत्तम वचन का और आने वाले युग की सामर तका स्वाथ चक चुके है यदि वे भटक जाए तो उन्हें मन फिराओ के लिए फिर नया बनाना अन होना है क्योंकि वे परमेशो के पुत्र को अपने लिए फिर कुरूस पर चड़ाते है और उनका और उसका अंत जलाया जाना है वारियो का तुदक वारू काल चे वे बड़ना है किन लोगों के लिए है यह वर कोसमूँ आनि है कोना साथी आहे यहाँ पर पांच उचन में देखे परमेशोर के वत्तम वचन का और आने वाले युग की सामर्त का सास्वाद चक चुके हैं देवनी दिवय वाक्यमनो राबव येगो संबंद में शिक्तल प्रभावमनो अनुबव उन्चना तरुवात तप पेन वारू आने जाननी देवाचा सुवचना ची वो इनरे युगाचा सामर्त ची रुची गेतली आरो जिनोंने जोती पाया है जोनोंने स्वर्गी वर्दान का स्वाद चक चुके हैं अपने जीवन चीनट लेते हैं आरम से परमेश्वर का क्रोध क्यों भटकता हुआ आया है क्योंकि जान बूचकर जानते हुए परमेश्वर के विरोध इन्हों ने जीवन बिताया है अईसे जो हम देखते हैं बहुत सारे लोगों को लिए नहीं है जो उधार पाए है जो रहेते रक्षिंच बड़ा रोगों को नाचे तारन जाला है उत्तम के वचन के उत्तम वचन के उन्होंने स्वाद पाया है यहां पर लिखता है आने वाले यूग का सामर्त का स्वाद चक चुके है आने वाले यूग क्या है प्रभुएशु मसे का राज्य है यह बहुत सारे लोगों को पता नहीं है इसको जान सकते है वारे गुर्टिरिंगन वारे यूणना रो इसके लिए इस संसार का जो कलेश हो, दुख हो, रोग हो उन्हें कोई फरक नहीं किरता है क्योंकि आने वाले यूग में परमेश्वर के साथ, प्रभेश मसे के साथ हम देखते हैं युगान युगा हम जीवन बिताने वाले बन जाएंगे में पिता के संग और तुमारे साथ इस निम उनियम को निबाने तक, और फिर कभी इसमें भाग नहीं लोंगा प्रभेश मसे ने बताया है मरी इकड़ा मरी इकड़ा मरी इनोच ने ना हाँ, ट्वंटिनाइन ना तन्री राज्यम लो मीतो कोड़ा नेनू यी द्राक्षा रसनम प्रत्त दिगा त्रागु दिनम वरको इकड़ा दाने नी त्राग ने मीतो चपचना नेनू 31 स्वाशनम मी तुमा संगतो की मी अपले पिताचा राज्यात तुमा बर नवा दाक्षास पी परेंत इतुन पुड़े दाक्षास हाँ उपज पिनारस नहीं आँ, मैं तुमसे कहता हूं की नेन मीतो चपचना नू आने मी तुमा संगतो की ये दाक्षा ये रस उस दिन तक कभी ना पियोंगा जब तक तुमारे साथ अपने पिता के राज में नहीं ना पियों आने पिताचा राजा तुमा बर नवा दाक्षास पी परेंत इतुन पुड़े दाक्षास हाँ उपज पिनारस नहीं हाँ इसी के लिए आखरी भोजन के समय में सारे चेलों को उसने बुला करे आखरी भोजन किया है तो यह खा रहे ते तो येशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलों को देखर कहा लोग खाओ ये मेरा देः है मक्त ये भोजन करे आसना येशु ने बाकरी गितली वो आश्वा दिवन ती मोडली आनी शिशना दिवन मंटले घ्या खा ते माजे शिर्या है यहाँ पर हम ध्यान देते हैं यहाँ आशिश मांग कर तोड़ा है यहाँ पर क्या देखते हैं देखिए हम रोटी के नियम के लिए आये हैं यहाँ आशिश मांगते हैं यहाँ प्रभु का श्रीर हमारे लिए रहता है जो बहुतों के लिए पापों के ख्षमा के निमित बहाया जाता है यहाँ आशिश मांग के लिए रहता है यहाँ प्रभु के लिए रोटी प्रभु का देव उसने बताया है यहाँ आशिश मांगते है अशिश मांगते है यहाँ आशिश मांगते लिए रुटे प्रभु का देव इसने बताया है इसके लिए पॉलूस केते हैं इसके लिए हम रोटी हलका मत सोचिए अंद के मारी यका रोटी नू मनु यंतो चुलूगा मनु तीसको नो कोड़ दो आशीश मागने के दवारा तोड़ने के दवारा प्रभवेश मसी ने बता ये मेरा शरीर है आश्वादी उन मोडली त्याच्य माई प्रभवेश के दवाग लिया इसमें अपुडे आतने कनूल नूंडी परलाव अंटी भी रा लगा दुरूस्टी कली गनू और उटकर बप्तिजमा लिया लेची बाप्तिश्म पुंदिनू आनि त्याने उटन बाप्तिश्मा घितला और भोजन करके बल पाया अहारन पुच्छ को नियो बल पड़िनू आनि मग अनन घितला उतला शक्ति आली आर कई दिन उन लुद्छेलों के साथ रहा जो दमिशक में थे जुटे मेरे अनेक दिन मुलू दुरुष्ट लेन वाड़िगा उन्ट वच्छाडू आन नियास ने उस पर आत रहकर जब प्रार्थना किया अनने यह पड़े तेम तन्यका छेत लूंची मेरे सवल नूँ प्रार्थन चिन पड़ू आने ने तेच्छा डोक्यों पर लो राल ने वंटिवा उन्ट नवी तेचा डोला उनका खपलया पढ़ले आ है यानि उसका घमन पूरा गिर गया है तन्यका मरी आयका मरी आयका घरों मने दी पूर्तिगा ताकी पोतो उच्छा अने तेचा अभिवान पढ़लेला है यहां पर हम देखते हैं यह कड़ म बदल गया है तन्यका जीवत मार्चा बढ़िंदी तेचा जीवन बदलेला है आर उटकर वो बाप्तिजमा लिया है लेच वेंट ने बाप्तिजमा गितला है उसके बाद में उसने भोजन करके बल पाया आतरवा ते आहार मनों पुच्छ को ने बलान पुंद को नवाड़ उसके बाद में लिखा है आतरवतर राय बढ़ियों नदी को कई दिन उन चेलों के साथ रा जो दमिश्क में थे आतरवता अने एक दिन मों लू मरें शिशल तो कोड़ा मरें एक दनम दमस को लो शिशल तो कोड़ा उन्टो वच्छा नहीं आनन तर दिमिश्क अतल्या इसा नहीं है मनम तिनी त्रागी मरें चोतल कली पी तिरीगी वेली पातम तिरीग रेंडवा आधिवारां वो रावटम का दुगाने आनि खावन प्यून यहाथ दाकून हाथ मुन पूर्चा रहवरी प्रेंद परत यहने आसे नहीं यहां पर पालुस ने क्या किया है इक 20 वचन में पढ़ते हैं और वो तुरंत आरादना आलेयों में येश्व का प्रिचार करने लगा कि वो परमेश्वर का पुत्र है यानि प्रिचार करने लगा है परमेश्वर के दया उसका जीवन बदल गया है इसे के लिए बदला हुआ जीवन से इसमें भाग लेना है परमेश्वर का प्रिचार करने लगा है जो मेरा वानी को सुनकर जो कुनी माजी वाने आइकून अपना रुदय खोलता है मैं उसके भीतर आऊंगा वार लो निकी प्रवेसिंची और उसके साथ मैं भोजन करोंगा वार अटो कोडनेन भोजन का संगतिय है यहाँ दिखाई देने वależ भोजन कोंसा भी नहीं है यहां पर पॉल उसका जीवन बदल गया अर उसने बप्तिसमा लिया है और उस हम देखते हैं शरीर में लहु में भाग लिया बल पाला तब हमें बल मिलता है अपडे मनको बल मल विस्ति इसमें भाग लेने से कोई बल नहीं रहता है यहां ने बताया यहां रचे सुसमाजार छे अध्याय में यहां न शुबत्माथ सावाद्य हमदे यहां आसमनत है कि जिस तरह मैं भेजा गया हूँ और मैं जीवित हूँ और तुम जो मेरा मास खाते हो लव पीते हो मेरे द्वारा तुम जीवित रहते हो यह विदें गईते ने इनु तन्रुन डी पंपड़ ने ट्वाड नी नायका रखता नी त्रागी नायका माम्स नायका शिरीरा ने बुजिस्ता रो मरी जीव मगले ने ट्वार का उंटा रो जैसा मुझे पिता ने बेजा है और मैं पिता के कारण जीवित हूं वैसे ही वह भी जो मुझे खाएगा मेरे कारण जीवित रहेगा जीव मगला तन्री नन्न पंपेन गणुका ने टन्री मोलमगा जीविन्च चुनना ट्टे नन्न तिन वाडू ना मोलमगा जीविन्च उनू यानि परमेश्वर के द्वारा अगर हम जीवित रहना है उस परमेश्वर के द्वारा भेजा गया प्रभु एसमसी का शरीर जो रोटी है हमें भोजन करना है अपड़े मनमु आत्मेश्वर का वाक्या नियमनु प्रचार कर सकते है अपड़े मनमू आयका मरी तनयों का वाक्या ने मनू प्रचार हम जेसे तुन्डवारम का उन्टामू अगर लोगों में आप में कोई फरक नहीं है तो उसमें क्या अदल बदला आए चाहे अपड़े मरी प्रचिल लो इलांटी महर पुले ने टलाई ते मेरा अला आयका मरी परिसित लांटी महर पुले पूटू अरे लोकान मादे तुमच्या मादे काई बदल नसे तर काई तुम्ही वेगर जीवन जकता इसी के लिए हम देखते हैं आप है अंदे के अमनों एकड़ चूसता है अरे मोनी आडिकने अपन पातो पहला जबी वो छिलका गिर गया ये पड़े ते आयका पललो किंदले राल बढ़तो उच्या ये जवाद ये खपलया खाली पढ़ लिया हाँ जो घमंड कहलाता है ये ते घरोम का गरोमा नीजे पलो बढ़ते हैं अरे अभिवान मनों बोलो जाता खप गया हाँ शेतान भी इसी घमंड के कारण अपने स्थान को खो लिया सातान ने देखते हैं स्वर्ग दूत जो है वो जो लूसिफर था इसे के लिए उन्चे स्थाई से गिराए गया है गर्व घमंड हमें हीन या और दीन स्थिति को लेके आता है हम कोई भी क्यों ना हो चाए सेवक क्यों ना हो विश्वासी क्यों ना हो आम पुराने लो क्यों ना हो ये घमंड हमें किसी ना किसी कोने से हमें आकरमन करता है जबी हम इस रोटी के नियम में आते है हमें दीन नमर बना कर परमेश्वर के हाथों में एक उपयोगे और अवसार बना देता है हाँ उसको तुम्हारा ध्यान है कनुका मी चिंता यावत तो आयने में द वेड़ी त्याचार तुम्ही अपनी सर्व चिंता ठाका तो तुम्ची काजिक है तो चे उचन पड़ी एक बार और उचन परमेश्वर के बलवन्थ हाथ के नीचे दिनता से रहो जिससे वर तुम्हें उचीत समय पर बढ़ाएगा याणी हम उसके बलवन्थ हाथ के नीचे आना चाहिए है हर प्रकार से हम नम्रता में आना चाहिए प्रत्यक प्रकार आपन लीन जाला पाएगे तो कि हम दानियल नभी की किताब में देखते हैं दानियल नभी की किताब उसका चार अध्याए नालगों अच्छा है मुझ नभुकद नेजर ने अपने आंके श्वर्क की और उठाई और मेरी बुद्धी जो की तो हो गई तब मैंने परंप्रदान को धन्य कहा और जो सदाजीवित है उसकी श्तुति और महिमां प्रकार ने पर्दान को धन्य कहा और जो श्तुति और यह कहका करने लगा उसकी प्रभुता सदा की है बाज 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 आ कालम गडिचिन पिम्मट नेभुकद नेजरु नेनु मरला मानव बुद्धी गलवाडिने नाकंडु आकाशम तट यत्ती चिरेंजीवियू सर्वोर्न तुडगु देवुनी स्तोत्रम चेसी गनपरिची सूतिन चितिनी आयन आधिपत्यमु चिरकालम अरको आयन राज जिवन तासनाय देवाचे स्तवन केले त्याचा महिमा गायला करन त्याचे प्रवत्व सर्वकाचे आयनि त्याचे राज पिड़यान पिड़यार आनरे आहे क्योंकि ये मनुश्य में से निकला गया था अरे यहला मान साथ पुन हकलून दिलना दाला काड़न टाक लेला होता देखे 33 वचन में 33 में लिका है उसी घड़ी या वचन निवकजनेजर के विशे में पूरा हुआ वो मनुश्यों में से निकाला गया और बायलों के समान घांस चरने लगा आर उसकी देख आकाश की ओस से भीगती थी वहां तक की उसके बाल उसके पक्षियों के पैरों से आर उसके नाकून चुडियों के पंजों के समान बढ़ गये आ गडियलो ने आलागुना नेवुकत नेजुनको संभविन्चेनू मानोललो नुटी अतननी तर्मिरी अतड़ु पशोलु वले गड्डि मेसेनू आकाश मन्चु आतनी देहमनु तडपगा अतनी तलवेंटुकुल पक्षिराजु रेक कला ये कल वंट वियू आतनी गोल लुपक्षिला गोल वंट वियू नायनू त्यास घटकेस नमगने शर्राचा प्रतिकरश्त आले त्याला मनुश्या तुन गालवन दिले वो तो बहला प्रमने गवद खाव लगला त्याचे शरीर आकाशतला दही वराने विजू लगले त्यातवर की त्याचे केस गरुडाचा पीसास प्रमने वाडले आनि त्याची नके पक्षाचा नकाय सारकी जाले अम देखते हैं आनि आपने अडिकने पातो ये अपने बल के मुताविक अपने ज्ञान के मुताविक वो घमंड करने लगा है आनि आपने ज्ञाना वरती आपने बड़ा वरती तो अगर्व अभिवान बाड़गो लागला आ उसी समय आ समय मुलो ने द्याच शनी देखे 32 वचन में आवर तू मनुषों के बीच में निकाला जाएगा आर मैदान में पशों के संग रहेगा आर बाईलों के समन घांस चरेगा आर साथ काल तुझ पर बीतेंगे जब तक कि तू जान ले कि परमे परमप्रदान मनुषों के में राज और प्रभुता करता है मुपेरोंडे वच्चिन मलो तमय यद्दा अनुणडी मनिशलू निन्नू तर्मेदुरू नीवू अडवजिंतलू मद्या निवासम चेचू पसल वले गड़ी मेसिदू सर्वनतलू देवनी देवुडू मानोवला राज्यमुपैना अधिकारिये युण्डी तान यवनिकनी दाने अनुग्रियंप निची इन्चूनू वानिक अनुग्रियंचूनननी निवुतिल्सकून वरकू ये डुकालमलो नीकी अलाग जरू गने निचे पेनू पाउल की जीवन में हम देखते आये हैं अनन यास ने जब ये परार्थना के चाड़ू अनने अनने परात्ना के लिए आंकों से छिलके गिर गे अने दोड़े राजा को परमिश्वर ने बताया है कि जब तुक तु जान ले कि परमप्रदान मनुशों में राज और प्रभुता करता है जिसे चाय उसे वो दे देता है जब तक तु नहीं जानता तब तक हम देखते हैं तेरा यही परिस्तितियां है सर्वोर्न तुडगो देवडु मानुवल राज जिम पैना अधिकारी यह उन्डी ता निवने कि तानी अनुग्रियं पनीची इन्ची इन्चुनो वानिक अनुग्रियंचुन निव तिलिस्को नुव रको येडुका नमलु नीकी लागो जरुगननी चेपेनू आनि मानुवी राज्या और परात पर दिवाची सत्ता है वो तो तो ते पाहिजे त्यास देतो है न्यान तुला वही परंत तुज वरुन साथ का जातील इसका घमंड जो छिलका कभी और कभी गिर गया इतनी योखा अमरे घरों मू आयका परलो युपड़ राल दो चाई आनि अच्या अभिमाने रूपी खपली कदी पढ़ले खाली पढ़ले आए देखे जे तो 34 सोचन में दानियल नमी किताब 4 दे 34 सोचन आनि दानियल गरंदमू नालगा जे मुपई नालगो चन दालें चो पुस्तक 4 37 में दे पहा उन दिनों के बीतने पर मुझे नभुकदने जरने अपने आँके स्वर्की ओर उठाई आ कालम गड़िछन पीमटा नेभुकदने जिरू नेनू मरला नेनू मरला माना उबुदी गला वाड़े ना कनलो आकाशम तर्टो येत्ती जबी उसने आँके स्वर्की ओर उठाया है क्योंकि बायल के समान बन गया अर दिन मुंडी नीचे डाल कर घांस खाना है प्रति दिन मुकोडा तने यका मरे मरे नोटी नी क्रिंदी कुवंची गेड़िन दिन्टो उठाया है तने यका कनलो पाई के तेड़ू आर मेरी बुद्धी फिर जोंका त्यूं हो गई ताब मैं परमप्रदान को धन्य कया आर जो सदा जीवित है उसकी स्तूती और महिमा ये करकर करने लगा आर अपना बल पर अपने न्यान पर घमंड करने वला वेकती चुन तने यका बलम मेदा तने यका जन्यान मेदा गरवों कलिगने टुवंटी वेकती आर अपने अपने आँखे उठाई है तने यका कंडल नू आकाशिम वे पेती आड़ों या लिखा है मेरी बुद्धी जोंका त्यों फिर से हो गई है अपने यका बुद्धी जोंका त्यों मेरी समको उच्चु पोए निए ना बुद्धी मरला ना मानव बुद्धी वो गलवाड़ी नहीं तिनी यानि इसके बुद्धी मेदना गरविंचने टुट वेग्ति नौ की मौननन ही इसके लिए आपको सथे क्पाश करिया हमारे लिए ये कौन सा इसा चिलका है जो परमेश्वर को हम देख नहीं पाते हैं जबी ये चिलका गिर गया जबी उसने आंके उपर उटाई उसकी बुद्धी स्वाधिन में हो गई जो कत्यों हो गई है और उस परमेश्वर को प्रसंसा करने लगा है आयका मरी देवाद देव इन्नी मरी आर मरी आयका स्तोत्रम जे सुंटो नाडू देवाचे स्तोवन तेने केला है देखे चोंतिस वच्चन आकरी भाग में ता मही ने परम प्रदान को धन्नी कहा और जो सदा जीवी थै उसकी स्तूती और महीमा कर करने लगा इसे के लिए धनिवाद करके इसे रोटी थर्डना तोडना है आनि मोना आपना भार मानों नी भाकरी मोडली पाईजे इस नभुकद्नेजर ने कभी धनिवाद किया है यह का नेभुकद्नेजर वेपड़ू मारे कृत्र स्तूतल चलिंचा लुए ने कदी आभार मानला है इसका जीवन बदल गया तन्यका जीवत्व मार्च बढ़ेंदी परमेशार को जान लिया है यानि हम देखते हैं जो मेरा वानी सुनकर अपना द्वार खोले जो मेरा वानी सुनकर अपना द्वार खोले अगर मेरा भुझन करेंगे जीवन तो बदले उसके बाद में हम उसके साथ बोजन करेंगे यानि इसके इस रोटे में भाग लेने के लिए हैं आपने जीवन बदल कर इसमें भाग लेना चाहिए यह कहता है जितने बार इस रोटे में भाग लेते हो उतने बार प्रभई समसी का मृत्यू को तुम्हारा बदलावट का जीवनी ही तुम्हारा प्रचाहर है अगर हमारा जीवनी नहीं बदला तो पुरानी जीवन से हम जीवन बिता रहे है यह ब्रानी के पत्री में हम देखते हैं अंत में उसका जलाया जाना है यह ब्रानी पत्रास दूसरा अध्या तीसरा अध्या नव अचन में कि वो हमें समय दे रहा है कि इंका मन को समया निस तो उन्ट नव आये मन तो अपने ले वेर देता है यह बर पढ़िये इक दा वात्सा अग्चा शादू कुंटाम लिए जब को मन फिराव का अश्र मिलें नहीं चाहता कि कोई नस्ट हो सब को मन फिराव का अश्र मिलें अंदर कोड़ा मारो मनसुपंदवाले ने को रुकुंटु उन्हाद इस कुनाचा नाश वहावा अशी तेजी चनाइधर सर्वनी पच्छताप करवा अशी आए को से चिलके हमारे आंकों में है हमारे चिलके हम जानते है कशा प्रकेश खपले अपले डोले ना है या ची महिती आपलेला है लोगों को प्रेम नहीं कर सका प्रेम करने के बदले उन्हें मारने के लिए सोचता रहा लेकिन जबी छिलके गिर गए प्रबेश मसी के द्वारा उसने बल पाया है प्रबेश्य किस्ता मुले त्यला शक्ती अलिया है और संगती करने लगा है प्रचार करने लगा है यह क्या दर्शाता है जिसके छिलके गिर गए अपने आपको जांचते हुए प्रबेशय करों प्रबो हमको सहय तह करें प्रमशांचा प्रकरा करें अपने लगा है करूМ